Hi my angels, welcome back to my channel and thank you so much guys for watching me again. So आज बहुत दिनों बाद मैं आप लोगों के साथ मेरी Skincare Routine शेयर कर रही हूँ। रिसेंटली मैंने Biotique के बहुत सारे प्रोडक्ट्स को ट्राई कर रही हूँ, डे टाइम में भी एंड नाइट टाइम में भी रेगुलर बेसिस पे। Biotique के प्रोडक्ट्स मैंने पहले भी ट्राई की है एंड मुझे पर्सनली ये ब्रांड काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक सिंपल सा छोटा सा Skincare Routine आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। जितने भी सारे मैं प्रोडक्ट्स यूज़ करूँगी इसमें से बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऑल स्किन टाइप्स के लिए है, जो कि मैं वीडियो में आप आगे आप लोगों को बताती जाऊँगी। एंड सारे प्रोडक्ट्स के परचेस लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप लोगों के लिए मेंशन कर दूँगी। इनकेस अगर आप लोग प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स को परचेस करना चाहते हो मेरे लिंक के थ्रू परचेस कर सकते हो। Now without any further ado let's get start the video. तो सबसे पहले मैं अपना हेयर बैंड लगा लेती हूँ ताकि Skincare करने के टाइम मेरे बाल मेरे फेस पे आके मुझे इरिटेट ना करे। तो सबसे पहले मैं अपने फेस को क्लीनिंग से स्टार्ट करूँगी। उसके लिए मैंने लिया है Biotique का fruit brightening face wash. And हमेशा ना फेस वॉश यूज़ करने से पहले आपने हमेशा आपके फेस को वेट कर लेना है। थोड़ा सा पानी लेके अपने फेस को वेट कर लो। ड्राई फेस पे कभी भी you know face wash use नहीं करनी चाहिए। एंड इसका जो फार्मूला है, कलर है, आप देख सकते हो क्लियर कलर में है एंड इसका टेक्सचर थोड़ा सा जेल काइंड ऑफ टेक्सचर ही है। एंड इसकी ना स्मेल मुझे काफ़ी ज़्यादा रिफ़्रेशिंग लगती है, फ्रूटी वाला स्मेल आती है। सारे जो फ्रूट्स के गुडनेस है इसके अंदर है, जैसे कि पपाया, टमाटर, पाइनएप्पल, बनाना, लेमन, सब इन सारे फ्रूट्स के जूस इसके अंदर है, जो कि हमारे स्किन को लाइट करने में, ब्राइट करने में, सॉफ्ट एंड सपल बनाने में हेल्प करती है। तो एक से दो मिनट तक मैं अपने फेस को एंड नेक को अच्छे से मसाज करूँगी ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। एंड उसके बाद नॉर्मल वाटर से मैंने अपने फेस को क्लीन कर लिया है। Then मैंने लिया है Biotique का bio papaya revitalising tan removal face scrub. ये भी ऑल स्किन टाइप के लिए है एंड वो फेस वॉश भी ऑल स्किन टाइप के लिए ही था। तो जो ये फेस वॉश है ना, इसके अंदर पपाया है, बनाना है, लेमन है, पाइनएप्पल है, जो कि हमारे स्किन को, जैसे कि मैंने पहले कहा था, थोड़ा सा ब्राइटनिंग इफेक्ट देने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। एंड इस स्क्रबर की जो ग्रेनुअल्स होना है ना, वो मुझे उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। आपके स्किन पे ना थोड़ा सा ये हार्श होती है, ग्रेनुअल्स जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी है, बिल्कुल भी माइल्ड नहीं है। ओवरऑल ये स्क्रब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, बट या अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो यूज़ कर सकते हो। मैं भी यूज़ कर रही हूँ, पसंद भी आ रहा है, लेकिन अगर मैं बाकी सारे स्क्रबर की साथ इसको मिलाऊँ ना तो मुझे ये उतना ज़्यादा ख़ास नहीं लगता है।
तो इसको भी मैं दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मेरी नोज़ एरिया पे, मेरी चिन एरिया पे मसाज करूँगी स्पेशली, क्योंकि वहाँ पे जो है ना black heads and white heads की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। ऑल्सो ये वाली फेस वॉश ना आपके स्किन पे अगर टैनिंग के प्रॉब्लम हो ना उसको भी रिमूव करने में हेल्प करती है। तो आपको बहुत ही हल्के हाथों से जेंटली मसाज करना होता है एंड then normal water से आपके फेस को धो लेना होता है। एंड धोने के बाद ना मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट फील करती है। मेरी जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स वगैरह है, जब मैं नोज़ एरिया पे अपना हाथ रखती हूँ ना, वो जगह बिल्कुल स्मूथ बन जाती है, ठीक है। सिर्फ इसका ग्रेनुअल्स इतना ज़्यादा मोटे मोटे हैं ना, इस वजह से मुझे ये ज़्यादा पसंद नहीं आती है, अदरवाइज़ it's okay. Then मैंने लिया है Biotique का bio fruit whitening depigmentation and tan removal face pack. ये जो प्रोडक्ट है काफ़ी बार मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, बहुत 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 ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट है ना गाइस। मेरी तरफ से ये वाली प्रोडक्ट आप लोगों के लिए हाईली रिकमेंड है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये इसकी एक दो बार यूज़ से ही आपको एक अच्छा खासा डिफरेंस मिलेगा, नहीं, अगर आप इसको रेगुलर बेसिस पे यूज़ करोगे ना तो इसका एक अच्छा खासा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगी। इसके अंदर भी फ्रूट्स के गुडनेस है और ये भी ऑल स्किन टाइप के लिए है। आपके स्किन पे अगर टैनिंग के प्रॉब्लम हो ना उसको ये रिमूव कर देती है, एक यूथफुल फ्रेश लुक पाने में आपको हेल्प करती है। सो, इसको मैंने थोड़ी देर के लिए अपने फेस पे ड्राई होने के लिए रखा है, then मैंने नॉर्मल वाटर से ही इसको धो लिया है। Then toner के लिए यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शन है, दोनों ही मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है। पहली वाली है Biotique का honey pore tightening toner with Himalaya waters and दूसरी है Biotique का क्यूकम्बर टोनर। तो आज मैं पोर टाइटनिंग वाला हनी टोनर यूज़ कर रही हूँ। कॉटन पैड में मैंने थोड़ा सा ले लिया है एंड इसको मैं अपने पूरे फेस पे अच्छे से मसाज कर रही हूँ। अपने नेक नेक को भी कभी भी स्किप नहीं करना। मैंने सारे जो Skincare स्टेप्स फॉलो की है अपने नेक पे भी की थी ऑफ कैमरे पे। कभी भी नेक को स्किप मत करना चाहिए, या आ, इससे आपके जो नेक का और आपका जो फेस का टोन है वो एक ही रहता है, ठीक है। Then मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थिंग जो कि है हमारी अंडर आई क्रीम। अगर आप ना ट्वेंटी के हो चुके हो तो अभी से आपको अंडर आई क्रीम यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जो एजिंग साइंस है ना वो हमारी आँखों के थ्रू ज़्यादा विजिबल होती है एंड हमारी आँखों का अंडर आई का जो स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा पतला होती है, तो जिसकी वजह से रिंकल्स वगैरह बहुत जल्दी आ जाती है। तो हमेशा रिंग फिंगर लेके हल्के हल्के हाथों से अपवर्ड डायरेक्शन में आपको मसाज करनी होती है, एकदम हल्के हाथों से, प्रेशर नहीं देनी होती है आपको। ओवरऑल ये प्रोडक्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। Then मैंने लिया है Biotique का मॉर्निंग नेक्टर मॉइस्चराइज़र। ये प्रोडक्ट भी आप लोग मेरी मेकअप ट्यूटोरियल्स में, Skincare में बहुत बार देख चुके हो।
पता नहीं ये वाली बॉटल मेरी कितने नंबर परचेस है, बहुत बार इसको मैं परचेस कर चुकी हूँ, मेरी काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है। सो येस गाइस, यही थी मेरी आज की skin care routine. I hope आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। रेगुलर यूज से ना आपको थोड़ा सा डिफरेंस तो नज़र आएगा ही। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर मेरे चैनल पे नए हो तो, एंड वीडियो को एक लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए गाइज़, आप लोगों से मैं मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइज़।